हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग बात करते हैं top super most important question जो यूपी कैडेट और BSC NURSING के एंट्रेंस एग्ज़ाम में या NEET के एग्ज़ाम में हर साल पूछे जाते हैं, उनमें से बेस्ट ट्वेंटी क्वेश्चन। देखिए पहला question, if the sequence of bases in coding strand DNA जो कोड दे रखा, तो इस तरह से देखिए अगर कहीं पर एम आर एन ए मिल जाए तो याद रखिएगा आर एन ए में क्या होता है, यूरेसिल आ जाता है थाइमिन के प्लेस, तो जहाँ जहाँ टी नज़र आ रहा है वहाँ वहाँ पर यू कर दो, तो इसलिए करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, इसमें डी हो जाएगा। देखिए ए है एडेनाइन तो एडेनाइन ही रहेगा, थाइमिन दो बार टी है तो दो बार यू कर दीजिए, सी है तो सी रहेगा, जी है जी रहेगा, ए है ए रहेगा, और टी आया तो यू हो जाएगा, जी है तो जी ही रहेगा, इसलिए ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा बेटा, डी हो जाएगा। एम आर एन ए दिख जाए बस टी की जगह यू कर दो, बाकी एज it is copy कर दो, बिल्कुल हंड्रेड वन परसेंट क्वेश्चन सही हो जाएगा। क्योंकि स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमने आपको बताया है ए टी के इक्वल होता है, जी सी के इक्वल होता है, टी ए के इक्वल होता है, सी जी के इक्वल होता है। पर इस टाइप के क्वेश्चंस में एम आर एन ए वाली कंडीशन में सिर्फ एज it is रहेगा, बस टी की जगह पर यू आ जाएगा। ये याद रखना, टी की जगह पर यू आ जाएगा, ये याद रखना है आपको। एम आर एन ए में टी की जगह यू आता है और बाकी कुछ नहीं होता, पूरा एज it is copy कर दिया जाता है। कॉम्प्लीमेंट्री वगैरह जब पूछा जाता है तो उसमें ये रूल अप्लाई होगा। Option D is the correct answer. Next question, देखिए ये क्वेश्चन दिया है, इसमें कॉम्प्लीमेंट्री स्टैंड पूछा है। ऊपर देखिए सबसे पहले ए और T G C T A और ये सब दिया, ये है क्या? ए का मतलब एडेनाइन है और टी का मतलब थाइमिन है, सी का मतलब है साइटोसिन, जी का मतलब है ग्वानाइन। तो एडेनाइन थाइमिन के इक्वल होता है, ग्वानाइन साइटोसिन के इक्वल होता है, थाइमिन एडेनाइन के इक्वल होता है, साइटोसिन ग्वानाइन के इक्वल होता है। इस टाइप के जब क्वेश्चंस आते हैं तो आपको घबराना नहीं है, इस सीक्वेंस को देखना और क्या करना है। देखिए यहाँ पर ए लिखा है, ए किसके इक्वल है, टी के, तो ए की जगह पर क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा, टी की जगह पर ए आ जाएगा, जी की जगह पर सी आ जाएगा, सी की जगह पर जी आ जाएगा, ए की जगह पर टी आ जाएगा, टी की जगह पर ए आ जाएगा, जी की जगह पर सी, सी की जगह पर जी आ जाएगा, ए की जगह पर टी। तो उस हिसाब से क्या करना है, यहाँ पर ये वाला रूल जो है अप्लाई होगा, बस कन्वर्ट हो जाना, ए की जगह टी आ जाना, टी की जगह जहाँ जहाँ टी दिख जाए वहाँ ए कर दो, जहाँ ए दिख जाए वहाँ टी कर दो, जहाँ जी दिख जाए वहाँ सी कर दो, जहाँ सी दिख जाए वहाँ जी कर दो, बस ये कर। इस हिसाब से ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाता है। कॉम्प्लीमेंट्री जो स्टैंड जब निकालना होता है तो जो भी सीक्वेंस दिया हो बेसिस का उसको ध्यान से देखें और ये रूल याद कर लें। बस इसी रूल को फॉलो करना है। ए किसके इक्वल है, टी के, तो ए की जगह टी रख दो, टी की जगह ए रख दो, जी की जगह सी रख दो, सी की जगह जी रख दो। बस यही सीक्वेंस आपको ध्यान में रखना है। आपका क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व हो जाएगा, कोई भी गलती आपसे हंड्रेड वन परसेंट नहीं होगी। इस टाइप के क्वेश्चन क्लास ट्वेल्थ में आपने बहुत कराए जाते हैं, करे होंगे। ठीक है, next question, if a double standard DNA has twenty percent cytosine and what will be the percentage of adenine. देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस क्या होते हैं, सी किसके इक्वल है, जी के। अगर सी मतलब साइटोसिन, साइटोसिन की वैल्यू अगर ट्वेंटी परसेंट है तो सी किसके इक्वल होता है, जी के, तो जो ग्वानाइन भी ट्वेंटी परसेंट, तो सी जो ट्वेंटी परसेंट है यानी साइटोसिन जो ट्वेंटी परसेंट है तो ग्वानाइन भी ट्वेंटी परसेंट, तो टोटल हो गया फोर्टी परसेंट। हंड्रेड में जब आप फोर्टी परसेंट को माइनस करेंगे तब आ जाएगा सिक्सटी परसेंट, और उस सिक्सटी परसेंट को जब आप टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा थर्टी परसेंट। ठीक है, तो एडेनाइन और थाइमाइन, थाइमिन की जो वैल्यू आएगी वो बेटा क्या आ जाएगी, थर्टी परसेंट आ जाएगी। इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, थर्टी परसेंट। समझ में आ गया मैंने क्या कहा, जो जिसके इक्वल है ये रूल लिख लो ऊपर। साइटोसिन की वैल्यू ट्वेंटी दी है तो ग्वानाइन भी ट्वेंटी हो जाएगा। दोनों को ऐड कर लो, हंड्रेड से माइनस कर दो, जो आए उसको टू से डिवाइड कर लो। उसके बाद जिसकी वैल्यू पूछी हो उसकी वैल्यू आ गई, और उसी के इक्वल एडेनाइन की पूछी है तो जो एडेनाइन की वैल्यू होगी वो थाइमाइन की होगी, जो साइटोसिन की वैल्यू होगी वो ग्वानाइन की होगी। इस तरह के क्वेश्चन में सिर्फ हम यही ध्यान रखते हैं, इसलिए <coughs> इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, सी हो जाएगा, option C thirty percent is the correct answer. ये देखिए मैचिंग आ गया है भाई, मैचिंग। तो भैया ग्रेगर जॉन मेंडल ने क्या किया है, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस की खोज करी, और सूटन और बवोरी जो हैं, सूटन और बवाली नहीं बवोरी बोलते हैं इसको, बोवेरी, तो क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस के बारे में बताया। लैंगडॉन ने डाउन सिंड्रोम के बारे में बताया, मॉर्गन ने ड्रोसोफेला के बारे में बताया। ठीक है, तो इसमें करेक्ट आंसर ढूंढ लीजिए भाई, क्या होगा, फर्स्ट का सेकंड, फर्स्ट का सेकंड, <coughs> सेकंड का फर्स्ट, तो इसलिए क्या हो गया, और थर्ड का फोर्थ और फोर्थ का थर्ड, यानी ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा भाई, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है।
मेंडल लॉ ऑफ इनहेरिटेंस को मैच कर दीजिए, सूटन और बोवरी क्रोमोसोमल थ्योरी को, लैंगडॉन डाउन सिंड्रोम को, मॉर्गन ड्रोसोफिला। इसलिए correct answer A. The common mean of transmission of AIDS is, यानी एड्स बीमारी जो है वो कैसे फैलती है? सेक्सुअल इंटरकोर्स यानी सेक्सुअल रिलेशन बनाते हैं। अगर किसी एच आई वी पेशेंट के साथ में सेक्सुअल रिलेशन बनाए जाए तो उसको भी एड्स फैल जाता है। अगर एच आई वी पेशेंट का ब्लड किसी हेल्दी इंसान को चढ़ा दिया जाए तो उसको भी एड्स हो जाता है। अगर प्रेग्नेंट मदर को एच आई वी एड्स है तो उसके बच्चे को भी हो जाता है। तो इस हिसाब से ऑल ऑफ these यानी ऑप्शन डी जो होगा भैया इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। All of these is a correct answer of this question. Note करिए। अच्छा, एड्स से रिलेटेड याद रखिए, वर्ल्ड एड्स डे कब होता है? कमेंट करके जरूर बताइए वर्ल्ड एड्स डे कब होता है, ठीक है। और एक क्वेश्चन और इसी में छूट गया, जैसे इन्फेक्टेड निडल के थ्रू भी एच आई वी एड्स फैलता है, ठीक है, इसलिए आंसर डी है यहाँ पर। Emergency contraceptive are effective if used within. देखिए क्या होता है, एक कोई मेल, अब देखिए यहाँ पर बताइए कि कौन सा जो है इंसर्टेड यूट्रस में कौन सी चीज़ वेजाइना में क्या कर दी जाएगी इंसर्ट। तो देखिए ऊपर ऑप्शन ए कॉपर टी दिया है, बी में मेल कॉन्डोम है, सी में फीमेल कॉन्डोम है और डी में इम्प्लांट दे रखा है। तो which of the following contraceptive is inserted into the uterus through vagina, तो फीमेल की वेजाइना में किसको इंसर्ट किया जा सकता है, तो वो है क्या है भाई, कॉपर टी, यानी ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option A is a correct answer. Human female research, देखो मेनोपोज की बात है, देखिए फीमेल्स में पीरियड्स होते हैं, जो फर्स्ट टाइम पीरियड होता है तो उसको मेनार्च कहते हैं, और ये लगभग 12 साल की उम्र में स्टार्ट होता है और उसके बाद ये पीरियड कंटिन्यू चलते रहते हैं। जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है, फीमेल प्रेग्नेंट होती है, तब ये पीरियड स्टॉप हो जाते हैं और जैसे ही डिलीवरी हो जाती है उसके बाद 15-20 दिन के बाद फिर से स्टार्ट होना शुरू हो जाते हैं। और पीरियड नेचुरली बंद जब होते हैं तो उसको बोलते हैं मेनोपोज। तो लगभग 45 और 50 साल की उम्र में क्या है, ऐसा कहा जाता है कि पीरियड स्टॉप हो जाते हैं फीमेल्स में। एनसीईआरटी की बुक में 45 से 70 ईयर्स, अ, 50 ईयर्स के बारे में बताया गया, इसलिए यहाँ पर 45 तो दिया नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी 50 ईयर्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नोट कर लीजिए option A.
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन मैचिंग आ गई है। पैचुरेशन, गेस्टेशन, इंसीमिनेशन, इम्प्लांटेशन और फर्टिलाइजेशन। देखिए फर्टिलाइजेशन जो होता है उसमें क्या होता है, फ्यूज़न ऑफ एग और स्पर्म, यानी ई का फिफ्थ हो जाएगा, ई का फिफ्थ हो जाएगा, ठीक है। डी का फर्स्ट हो जाएगा, याद रखिए। सी का सेकंड हो जाएगा, बी का फोर्थ हो जाएगा और ए का थर्ड हो जाएगा। यानी ऑप्शन जो होगा इसमें क्या हो जाएगा भाई, डी हो जाएगा। ऑप्शन डी किसका करेक्ट। देखिए फर्स्ट पैचुरेशन, पैचुरेशन का मतलब तो delivery of baby from uterus, uterus से बेबी बाहर आ जाए तो वो पैचुरेशन कहलाता है। गेस्टेशन का मतलब होता है ड्यूरेशन ऑफ प्रेगनेंसी, गेस्टेशन का मतलब प्रेगनेंसी का जो पूरा समय जो नौ महीने का होता है। इंसीमिनेशन का मतलब होता है transfer of sperm into female genetical tract. Implantation का मतलब होता है attachment of an embryo to endometrium layer. और फर्टिलाइजेशन का मतलब हो गया भाई fusion of the egg and sperm. इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा भैया, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। Next, the middle piece of sperm contain, जो स्पर्म होता है, स्पर्म का जो मिडिल पीस होता है, मिडिल पार्ट जो होता है, वहाँ पे भैया क्या पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग power house of a cell कहते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है स्पर्म को क्या देता है, पावर देता है। और जब वो पावर देता है तभी जाकर स्पर्म की जो टेल है उसमें मूवमेंट होना शुरू होता है। इसीलिए कहा जाता है मेल के स्पर्म क्या होते हैं भैया, मोटाइल होते हैं, मूवमेंट करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। इसलिए ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है इसका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्रोसोम, एक्रोसोम क्या कंटेन करता है? ऑप्शन है चार, hydrolytic enzyme, ATP, nuclear material और नन ऑफ these. देखिए एक्रोसोम जो होता है स्पर्म के टॉप पर पाया जाता है, हेड पर पाया जाता है, और एक्रोसोम के पास हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं। ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स यानी जब स्पर्म जो है ओवा के कांटेक्ट में जब वो आता है तो स्पर्म की टिप पर हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं, तो वो क्या करते हैं, ओवा के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको या ब्रेक कर देते हैं, तोड़ देते हैं और आसानी से स्पर्म को ओवा के अंदर एंट्री करा देते हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा, एक्रोसोम क्या कंटेन करते हैं, एक्रोसोम हाइड्रोलिटिक एंजाइम को कंटेन करते हैं, इसलिए करेक्ट आंसर इसका ए हो जाएगा।
न्यूक्लियर मटेरियल डीएनए और आरएनए की बात करी जा रही है। यहाँ सिर्फ एटीपी नहीं होगा करेक्ट आंसर, सिर्फ ए होगा उसमें। टैप्टम, टैप्टम कहाँ पाया जाता है भैया? टैप्टम जो है एंथर में पाया जाता है, और टैप्टम जो होता है वो पॉलन ग्रेन को क्या करता है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराता है। ठीक है, क्या प्रोवाइड कराता है? न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराता है, इसलिए याद रखिएगा न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराता है टैप्टम, इसलिए आंसर एंथर हो जाएगा। कभी कभार क्वेश्चन पर ओवरी मैच्योर होकर क्या बनती है भैया? ओवरी मैच्योर होकर फ्रूट बनाती है, ओव्यूल मैच्योर होकर बीज बनाता है, सीड। और एंड्रोशियम जो होता है इसको स्टेमिन भी कहते हैं, और इसके पार्ट होते हैं एंथर है, फिलामेंट है, तो मिलकर वो स्टेमिन बनता है। Option A. Which of the following is not a constituent of intine layer of pollen grain? कौन सी चीज़ नहीं है जिससे इंटाइन लेयर नहीं बनी है? देखो याद समझो, पॉलन ग्रेन में दो लेयर होती हैं, एक होती है एक्जाइन, एक होती है इंटाइन। एक्जाइन लेयर जो होती है वो इस बहुत हार्ड होती है, स्पोरोपोलेनिन की बनी हुई होती है, और जिसकी वजह से पॉलन ग्रेन के ऊपर एसिड का, बेस का, टेम्परेचर का, पानी का, किसी चीज़ का प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन इंटाइन जो लेयर होती है वो पैक्टिन और सेलुलोज दोनों से मिलकर बनी हुई होती है। तो अगर ऑप्शन इसका बी हो जाएगा, sporopollenin. Microsporangium of mature anther identify A B C, ये दिया है भैया फिगर, और फिगर में पहचानिए कि देखिए क्या होता है, पॉलन ग्रेन में चार तरह की लेयर होती हैं, कौन कौन सी? एंडोथीशियम, एपिडर्मिस, मिडिल लेयर और टैप्टम। तो यहाँ देखिए बाहर की लेयर ए है तो ए हो जाएगा एंड्रोथीशियम, बीच वाली यहाँ पर बी वाला पार्ट मिडिल लेयर दिखाया जा रहा है, और सी वाला जो है टैप्टम दिखाया जा रहा है। इस हिसाब से भैया इसका आंसर सी हो जाएगा, ऑप्शन सी होगा, A endothecium, B middle layer, C tapetum, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। ये वाले डायग्राम में देखिए ए जो है वो क्या बता रहा है, एंटीपोडल सेल बता रहा है। बी जो क्या है वो सिनर्जिड सेल है। सी जो है वो अंडा है, एग है।
ठीक है, और डी जो है हमारी फिलीफॉर्म एपरेटस सेल्स हैं। ठीक है, तो कुल मिला के ऑप्शन क्या हो जाएगा भैया, ऑप्शन बी हो जाएगा। ए हो गया एंटीपोडल, बी हो गया आपका सिनर्जिड, सी हो गया एग और डी हो गया filiform apparatus. Option B is the correct answer of this question. Note कर लीजिए बहुत बेहतरीन तरीके से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्वेल्थ ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं, डायग्राम भी आता है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी ये पूछा जाता है। तो इसको बहुत अच्छे से रिवाइज कर लें, डायग्राम बनाना सीख लें और लेबलिंग करना ज़रूर सीख लें। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इससे ज़्यादा ये क्वेश्चन कई तरह से घुमा फिरा कर एग्ज़ाम में पूछा जाता है। आगे दे रखा है एक और क्वेश्चन है, the filiform apparatus is present in. Filiform apparatus जो है वो कहाँ पर पाया जाता है? फिलीफॉर्म एपरेटस जो है वो सिनर्जिड की जो सेल्स होती हैं वहाँ पर पाया जाता है। एग सेल के बगल में दो सिनर्जिड सेल होती हैं, एंटीपोडल सेल तीन होती हैं और सेकेंडरी न्यूक्लियर जो होती हैं दो सेंटर पर पाई जाने वाली सेल होती हैं, जिसको सेंट्रल सेल के नाम से भी जानते हैं। इसलिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Okay, thank you.